आज के दिन के अतिहासिक महतर 1991 में केरला भारत का पहला पूर्व साक्षन राज्य घोशित हुआ 1970 में महात्मा गांधी ने सत्याग्रा के लिए बिहार के चंपारन का चैन किया आज के दिन 1955 में प्रसिद्ध वैज्यानिक अलबर्ट आइंस्टाइन का निधन हुआ था वील पुरुष और प्रथन स्वतंत्र संग्राम में भाग लेने वाले प्रमुक वेत्ती तात्या टोपे का निधन हुआ तो चलिए नजर डालते हैं आज के कुछ करंट अफेर्स पर प्रकी ने वस्तूओं और सेवाओं की खरीद के लिए क्रिप्टो करेंसी के उपयोग पर प्रतिबंद लगाया अभिनेत्री रश्मिका मंदाना को मैक डॉनल्स ने अपना ब्रांड इंबेस्टर बनाया है देश में पिछले 24 घंटे में कोरोना 2,35,328 कैसे जाए हैं जिस में 79 लोगों की मौत हो गई भक्ती गीतों के प्रसिद्ध गीतकार पंडित किरर मिश्रा का 67 वर्ष की आयू में निधन हो गया है अल्माइटी कजाकिस्तान में एशियाई कुष्टी चैंपियंशिप में भारत की सरिता मोग में महिलाओं के 59 किलोग्राम भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीता अल्माइटी कजाकिस्तान में एशियाई कुष्टी चैंपियंशिप में भारत की सरिता मोग में महिलाओं के 59 किलोग्राम भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीता निर्देशत जेओ बेबी मले आलम फिल्म दे ग्रेट इंडियन किचन को शंगाई अंतराष्ट्रिये फिल्म समारो 2021 के लिए चुना गया है भारत की विशाल राव नारी को सन्युक्त राष्ट्र प्रमुक एंटोनियो गुटेरेस ने UNDP के आवर महा सचेव और एसोसियेट प्रशासक के रूप में नियुक्त किया है नियुजिलेंड के स्टार क्रिकेटर केन विलियमसन को हाल ही में सर रिचर्ड हैडली पदक से सम्मारित किया गया था संयुक्त राष्ट जन संख्याकोष की स्टेट ऑफ द वर्ल्ड पापुलेशन रिपोर्ट 2021 में जारी की गई ब्रिटेन के ग्रास सचिव ने भगुडे व्यापारी नीरवमोदी के पत्यरपर को मंझूरी दी तसिद्ध रेडियोलोजिस्ट और एनाई एमस के पूर्व निर्देशक का कलवला शुभाराव का 96 वर्ष की आयू में निधन हो गया इन्हे 2000 में पदमश्री से सम्हानित किया गया था तीन दिवसिय भारत वायु सेना कमांडरो का सम्मिलन 2020 नई दिली में संपन्द हुआ इसका थीम रियोरियंटिंग फॉर्ड फूचर है इंस्टोल यूजिंग इंटरनेट इंडेक्स 2021 में स्वीडन को प्रतम स्थान प्राप्त हुआ है